कर दिया जाए पहले आप मैं 25 सालों से में नोक्री में हुए आप देखते होंगे कि पहले सिर्फ रेगुलर इंप्लॉई बर्ती होते थी उसके बाद रेगुलर से डेली वेजर हुए डेली वेजर से कॉंट्रैक्ट हुए कॉंट्रैक्ट से अब आउट्सोर्स तत पहुंच गये और कॉंट्रैक्ट में भी उसके बाद कई तरह के राइडर लगा दो साल की नोकरी के बाद इतना मिलेगा पे कम लिए जादा मिलेगी इस तरह की चीजें होती आई हैं और अभी रिसेंटली अगर हम देत रहे हैं देखें जो सरकार में अधिकारी लेवल पर या जो पॉलिटिकल जो लोग होते हैं उनके लेवल पर फिजूर खर्ची होती है उसकी तरफ किसी का ध्यान ही जाता है रंजास में पहली वाह हुआ हुआ है कि हम हम सरकार की प्राब्लम्स अमझते हैं जो भी मुख्यमंत की Tamil्थ हों विपदाए हैं उसको भी हम समझते हैं लेकिन उसके बहुत भी हमारा जो ड्यू है उसको लेकर कई तरह की चीजी हो रही कभी कहते हम 6 मेने बाद देंगे कभी कहा हैं कि हम जो है अगले साल देंगे कोई कोई निश्चिंत लिए कई बार एक फार्मूले बनाए जा रहे हैं कि सब्सक्राइब करके दिया जाएगा एक फार्मूला जो पीछे हमने देखा मुझे लगता है कि उस फार्मूले में तो हम अगले जनम में भी हमारी नहीं मिलना था तो करमचारियों के हपों पर सरकार की तरफ से क्यों जो है किस तरह की अंदेखी की जा रही है इसको लेके म तो अगर उनको भी ट्यूज ना मिले और इस तरफ से आप एक तरफ से महां हम पर टेक्स लगा रहें तरह तरह कि कई तरह कि हमारी सुड़िदाएं हेल्थ की सुड़िदा में मिलती थी हिम केर की बंद कर दी जबकि आप देखेंगे मले और मंत्री को कोई बार नी है हम लो हो और कितने कभी को पास हो जाता है हमें हमारे अचारियों का अचारियों का पील कर रहे हूं कि करमचारियों को सरकार के समक्ष एक आवाज में करने सबसे पहले यह बात कहना चाहता हूं कि हिमाच्चल प्रदेश सची वाले जो सेवाएं का जो सेशन सबसे पहले आवाज उठाई आज कोई करमचारी संगठन नहीं बोला इन संगठनों का मुझे लगता है हम बोला हो संगठनों की नहीं नहीं तो हमारे हकों की बात हो же हमarius नेताय में को सची वाले करमचारी के जो अध्यक्ष्य संजीब जी मैं हमारे संगठन के ऊर से उनका बहुत अभार वेक्ष तब्लिफ करता हूँ कि मैं हमारे करमचारी की आवाजी उठाई और मैं उनको खुला समर्थन दिना चाहता हूं कि हमारा संगठन उनके साथ कंदे जिकन्द मिल मुख्यमंत्री मोहदय के पास जाएं और अपनी प्रॉब्लम्स उनको बताएं मुझे नहीं लगता कि हमारी प्रॉब्लम्स को नहीं सुने कि देखिए मैं बहुत ज्यादा नहीं बोलना चाहूंगा मैं छोटे-छोटे पॉइंट से आपको पताना चाहता हूं कि करमचारियो करमचारियों के लिए कोई मंच ही नहीं है जो मुख्यमंत्री तक मिलने के लिए हम हमें किसी तरह से मुझे पहुचने का हमरे पाद रौजाएं मैंने पिछले साल दो-तीन बार मांने मुख्यमंत्री मोदय को चिप्षिए अपने विभाद के हमारी बहुत अली प्रॉब्ल करमचारियों को बुलाए जाता था आज की डेट में कोई जैसी सी नहीं कोई हमारी प्रॉब्लम का कोई पता नहीं लगेगा इसी तरह हमारे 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 रोक दी जाएंगे तो मैं आपके मादें से कहना का चाता हूं किσमार्चल प्रदेश सरकार से हमारे वेदन है की हमारे जो वेतन है थारी हमारे गैदय हो गया है तो कब तक हमें अदा किया जाता है कि दिया गया तीन परसेंट है उसके कोई बात नहीं हुए तो यह कब दिये जाएगा इसकी घोष नहीं की जो तीन-चार मेने का गैप उसका रहता था वह पता नहीं ऐसे जो हमारा पेर वीजन का है पिछली सरकार ने पचास जार रुपया में अब हम गोरेंगे पिछली सरका सरकार ने दिया यह Vice-year-old कि अगर आपकी सरकार नहीं चल रहें' करबस्मल सरकार से हाथ क्या-टार नहीं को ने तो हम उनका साथ देने को त्यार है और वह कोई भी संकट्ष नियाता तो चोटा सा संकट्ष होते हुए उने के बाव दोज़ी सरकार से अपनी मांगों को लेकर उनके समक्ष हम जाएं लिए और हम याग रहे करते हैं आपके मादियं से कि मानमे मुख्य मंत्री महोदे करेपे कि सुय में हमारी बाति भी सुनी हमारी इस्मस्य है अपने इसमस्य हैं बताए हैं कि हमारे ब्स हमें क्यों पिल्ग नाला गहाुक्त्राकित कुझ पहल जो हमारी अधिकारी है आइससर्द हैंकि करमचारी के उर्ध करत लगा दो आपannée को सारी यौजनाथ